Hello dosto, स्वागत है आपका मेरी चैनल mr a talk में। तो दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करेंगे कि आप जो अपने Aadhar card का नेम है, अपने फादर का नेम है, वो कैसे चेंज कर सकते हो। तो दोस्तों बहुत ही इजी स्टेप्स है, आप अपने फादर का नेम है वो Aadhar card में आसानी से चेंज कर सकते हो। दोस्तों आपका नाम तो सही है, लेकिन आपका फादर का नेम है वो गलत, गलती से गलत लिख दिया है, तो उसको आप घर बैठे ही चेंज कर सकते हो। तो दोस्तों मैं आपको यहाँ पे पूरा प्रोसेस बताऊँगा कि आपको अपने फादर का नेम कैसे चेंज करना है Aadhar card में, कैसे करेक्शन करना है। तो दोस्तों चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आपने फर्स्ट टाइम मेरी चैनल विजिट कर रहे हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को ज़रूर क्लिक करना और ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए बेल आइकन को ज़रूर क्लिक करें। तो दोस्तों चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
तो दोस्तों सबसे पहले तो आपको गूगल में लिखना है UIDAI और यहाँ पे फर्स्ट लिंक ओपन कर लेनी है। Aadhar card की ऑफिशियल वेबसाइट पे आपको चले जाना है और यहाँ पे दोस्तों आपको नीचे स्क्रॉल करना है। नीचे यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा अपडेट आधार, उसके नीचे अपडेट डेमोग्राफिक डेटा online, उस पर आपको क्लिक करना है। ओके, उसके बाद आपको नीचे प्रोसीड टू अपडेट आधार वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है, जो पहला ऑप्शन है। ओके, और यहाँ पे आपको अपना आधार नंबर डालना है और नीचे आपको कैप्चा वेरिफिकेशन करना है। ठीक है, आधार और कैप्चा डालने के बाद आपको नीचे सेंड ओटीपी पे क्लिक करना है। तो जैसे आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे जो आपका रजिस्टर मोबाइल नंबर है उस पर एक ओटीपी आएगा, तो वो वाला ओटीपी आपको यहाँ पे डाल के नीचे लॉगिन पे क्लिक कर दो। ओके, उसके बाद यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा अपडेट डेमोग्राफिक्स डेटा, तो उस पर आपको क्लिक कर देना है। उस पर क्लिक करने के बाद हमें क्या करना है, चेंज नेम। तो नेम पे अगर आप को कुछ और चेंज करना है तो उस पर ऊपर आप क्लिक कर सकते हो। उसके बाद प्रोसीड पे क्लिक कर दो और फिर से यस पे क्लिक करके प्रोसीड पे क्लिक कर दो। जैसे आप वो स्टेप नेक्स्ट करोगे तो यहाँ पे आपको देखो, यहाँ पे जो करेक्ट नेम है वो डाल देना है आपको। एंटर द नेम के नीचे जो आपके फादर का करेक्ट नेम है वो यहाँ पे आपको डाल देना है। पहले तो आपका नाम लिखना है, उसके बाद आपके फादर का नाम और आपका जो सरनेम है वो। ठीक है दोस्तों, ये डालने के बाद आपको टैब पे क्लिक करना है। जैसे आप टैब पे क्लिक करोगे तो आपका जो पूरा नेटिव लैंग्वेज में भी आपका पूरा नाम यहाँ पे शो हो जाएगा। ओके, उसके बाद अपलोड वैलिड डॉक्यूमेंट, तो यहाँ पे दोस्तों आपको वो वाला आईडी अपलोड करना है जिसमें आपका फ़ोटो भी हो और आपके, आपका और आपके फादर का सही नेम भी हो। ठीक है, वो वाला डॉक्यूमेंट आपको सिलेक्ट कर लेना है। तो मैं यहाँ पे पैन कार्ड सिलेक्ट कर लेता हूँ क्योंकि ये उसमें फ़ोटो भी है और नेम भी फादर का सही है। ठीक है, उसके बाद आपको नीचे प्रीव्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो प्रीव्यू में आपको प्रीव्यू यहाँ पे शो होगा कि आपने क्या अपलोड किया हुआ है। ओके, उसके बाद नीचे यहाँ पे फिर से आपको कैप्चा डाल देना है। कैप्चा डालने के बाद सेंड ओटीपी फिर से आएगा एक ओटीपी आपके मोबाइल पे।
तो यहाँ पे आपको फिर से ओटीपी डाल देना है जो आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे आएगा। ओके, तो ओटीपी मैंने डाल दिया है। अभी दोस्तों ओटीपी डालने के बाद यहाँ पे आई हैव कंफर्म पे क्लिक करो और नीचे मेक पेमेंट पे क्लिक करना है, क्योंकि अभी आपको सिर्फ पेमेंट ही करना है यहाँ पे, ठीक है। ओके, तो पेमेंट में यहाँ पे कोई भी मेथड आप सिलेक्ट कर सकते हो, नेट बैंकिंग या फिर डेबिट या फिर क्रेडिट कार्ड। तो मैंने सिलेक्ट किया है डेबिट क्रेडिट कार्ड वाले ऑप्शन पे मैंने क्लिक कर दिया है। तो यहाँ पे मैं डेबिट या फिर क्रेडिट दोनों में से कोई भी कार्ड चूज़ करके पेमेंट कर सकता हूँ। तो यहाँ पे आपको फिफ्टी रुपीज़ का पेमेंट करना है और जैसे ही आपका पेमेंट कंप्लीट हो जाएगा तो फिर से Aadhar card की ऑफिशियल वेबसाइट पे रिडायरेक्ट हो जाएगा और वहाँ पे एक फॉर्म जनरेट होगा पीडीएफ फाइल में। तो वो फॉर्म में सब कुछ लिखा होगा कि आपने क्या-क्या चेंज किया हुआ है, ठीक है। तो दोस्तों ऐसे आप अपना Aadhar card में name change कर सकते हो, फादर का name change कर सकते हो, ठीक है। और आपका डॉक्यूमेंट सही रहा तो विद इन सेवन डेज़ में आपका जो चेंज है वो हो जाएगा, आपका name change हो जाएगा दोस्तों। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकॉन को ज़रूर क्लिक करें। Thank you so much for watching.